Hi guys, welcome to my channel. In today's class we will continue with our chapter 1 relation and function. और relation and function का पार्ट 11 है और आज हम करेंगे MISCELLANEOUS EXERCISE का पार्ट 1। जो आपका करंट एडिशन है, न्यू एडिशन है, उसके अकॉर्डिंगली आपकी MISCELLANEOUS EXERCISE में टोटल 7 क्वेश्चन है। टोटल 7 क्वेश्चन है। अगर आपके पास पुराना एडिशन है तो जो आज हम क्वेश्चंस करेंगे पुराने एडिशन के हिसाब से भी मैं आपको बता दूँगा कि जो हम आज क्वेश्चन कर रहे हैं वो आपके पुराने एडिशन में उनका क्वेश्चन नंबर क्या है। ठीक है, बात करते हैं यस्टरडे सेशन की। यस्टरडे जो मैंने आपको सेशन करवाया था, यस्टरडे जो मैंने रिकॉर्डिंग एनालिसिस जो आपको प्रोवाइड किया था वो मैंने आपको प्रोवाइड किया था इन्वर्टिबल फंक्शन है। This is a very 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 important concept. तो अगर अभी तक आपने इस लेक्चर का एनालिसिस नहीं देखा था, I would suggest do watch this lecture. ठीक है, और बात करते हैं आपके कोर्स की, तो पूरा class 12 का जो कोर्स है, जितनी भी डिफरेंट प्लेलिस्ट है पूरे कोर्स की, उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ भी देख सकते हो, examiner solution, NCERT solution, chapter wise solution, सभी प्लेलिस्ट का लिंक आपको यहाँ मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं आज की क्लास की। MISCELLANEOUS EXERCISE का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, MISCELLANEOUS EXERCISE का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, जो आपका पुराने एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन नंबर 4 है। अगर आपके पास ओल्ड एडिशन है तो MISCELLANEOUS EXERCISE का जो आपका क्वेश्चन नंबर 4 है वो न्यू एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन नंबर 1 है आपका। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन देखो क्या है, this is a very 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 important question. This is a very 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 important question. Examination point of view this is a very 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 important question. ठीक है, अब देखो क्वेश्चन क्या है आपका। Your question is show that the function, function क्या है आपका, फंक्शन की जो मैपिंग है वो real number to x belongs to real number such that minus one, such that x is greater than minus one and less than less than 1. और फंक्शन की जो वैल्यू है वो x upon one, one plus modulus of x है, where x belongs to real number is 1 1 and on to. आपको शो करना है कि यहाँ पर जो आपका ये फंक्शन है वो 1 1 फंक्शन होगा एंड ऑन टू फंक्शन होगा, ये आपको शो करने के लिए कहा गया है। ठीक है, अब आप ये देखो फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो आपके इस फंक्शन की मैपिंग है, अगर मैं फंक्शन की मैपिंग की बात करता हूँ तो जो इसका सेट ए है वो तो कंप्लीट सेट है of real number, complete set of real number है। लेकिन अगर मैं सेट बी की बात करता हूँ, अगर मैं सेट बी की बात करता हूँ तो सेट बी में जो एलिमेंट एक्स है उसकी एक लिमिट है, वो माइनस वन और वन के बीच में है। माइनस वन और वन के बीच में, यानी कि माइनस वन और वन के बीच में जितने भी रियल नंबर होंगे, माइनस वन और वन के बीच में जितने भी रियल नंबर होंगे वो सभी एलिमेंट्स आपके सेट बी में होंगे। सेट ए में तो सारे रियल नंबर होंगे, हालाँकि माइनस वन और वन के बीच में भी आपको पता है इनफाइनाइट रियल नंबर होंगे, लेकिन सेट ए जो है वो कंप्लीट रियल नंबर का सेट है। इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल किस तरह से हम स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल जो गिवन इंफॉर्मेशन है वहाँ से स्टार्ट करते हैं। What has been given, a function f, जिसकी जो मैपिंग है वो क्या है, real number to x belongs to real number such that minus 1 less than x less than 1, less than 1. ये क्लियर है? And value of a function is equal to x upon 1 plus modulus of x, x upon 1 plus modulus of x. देखो जहां तक आपका मॉडुलस ऑफ x फंक्शन की बात है, जहां तक मॉडुलस फंक्शन की बात है, जैसे कि ये आपका मॉडुलस फंक्शन है, वी नो दैट अगर मैं मॉडुलस फंक्शन की वैल्यू की बात करता हूं तो वी नो दैट जो मॉडुलस x है आपका, it will be equal to x when if x is greater than equal to 0 and it will be equal to minus x if x is less than 0। और ऐसा क्यों होता है ये भी मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं, मैं फिर से आपको बता देता हूँ। भाई मॉडुलस फंक्शन का काम होता है वैल्यू को पॉजिटिव रखना। अब अगर आप कोई भी वैल्यू डालते हो जो जीरो के इक्वल है, जीरो से बड़ी है, तो वो ऑलरेडी पॉजिटिव है। लाइक आपने टू को रखा, अब मॉडुलस ऑफ टू टू के इक्वल होगा। लेकिन अगर आप कोई भी ऐसी वैल्यू डालते हो एक्स की जो जीरो से छोटी है, यानी कि एक नेगेटिव वैल्यू जैसे कि माइनस टू, अब मॉडुलस फंक्शन का काम क्या होता है, इसको पॉजिटिव करना। अब ये पॉजिटिव कब होगा, जब इसके आगे एक और माइनस आ जाए, जब इसके आगे एक और माइनस आ जाए तभी तो पॉजिटिव होगा। तो अगर वो नेगेटिव वैल्यू होगी तो एक्स के आगे एक माइनस आ जाता है, so that that value becomes positive. Negative value दी, एक माइनस और आ गया, जैसे मॉडुलस ऑफ माइनस टू था, माइनस टू, तो ये पॉजिटिव कब होगा, जब एक माइनस और इसके आगे आएगा। इसीलिए ये कहा जाता है कि मॉडुलस एक्स एक्स के इक्वल होता है अगर एक्स जीरो या जीरो से बड़ा है, लेकिन मॉडुलस एक्स माइनस एक्स के इक्वल होगा अगर एक्स की वैल्यू नेगेटिव होगी, that is less than zero. अब यही आपको एक, इसी कंसेप्ट का हम यहाँ पर यूज भी करेंगे। यहाँ तक बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो can I say that on the basis of this, on the basis of this, यहाँ पर मॉडुलस एक्स की दो वैल्यू आ रही है, पॉजिटिव एक्स और माइनस एक्स। तो कैन आई से दैट जो एफ एक्स है आपका on the basis of this will be equal to x upon one plus x if x is greater than equal to 0, and it will be equal to x upon 1 minus x if x is less than 0। ये बात क्लियर है आपको, ठीक है, कि जो फंक्शन है हमारा उसकी वैल्यू क्या होगी, उसकी दो वैल्यूज होंगी। हमारे फंक्शन की दो वैल्यू होगी, एक x upon one plus x कब, जब x जो होगा, जब x आपका जीरो या जीरो से बड़ा होगा, और इस फंक्शन की ये वैल्यू को x upon one minus x कब होगी, यानी कि मॉडुलस x की वैल्यू माइनस एक्स कब होगी, जब x आपका लेस देन जीरो होगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हमें चेक करना है कि ये वन वन और ऑन टू होगा या नहीं। तो पहले हम बात करते हैं वन वन, पहले हम बात करते हैं कि क्या ये वन वन है, क्या ये वन वन है। तो केस वन, केस वन, देखो केस वन का मतलब मेरा यहाँ पर क्या है भाई, आपके पास यहाँ पर डिफरेंट केसेस बनेंगे। डिफरेंट केसेस का मतलब भाई एक्स वन देखो बात होती है यहाँ पर, we know that अगर मैं वन वन की बात कर रहा हूँ, अगर मैं वन वन की बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये हो गया कि एफ ऑफ एक्स वन जो है वो एफ ऑफ एक्स टू के इक्वल होना चाहिए और एक्स वन जो है आपका वो एक्स टू के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। अब देखो एक केस में आपका एक्स जीरो से बड़ा है, एक में एक्स जीरो से छोटा है, तो केस वन में आप दोनों को पॉजिटिव ले लो, केस टू में दोनों ही नेगेटिव हो जाएंगे, केस थ्री में क्या होगा, हम एक को पॉजिटिव रखेंगे एक को नेगेटिव, और केस फोर में क्या होगा, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। तो ऐसे टोटल कितने केसेस बन रहे हैं आपके, फोर केसेस बन रहे हैं। अब अगर सभी केसेस में ये वन वन होता है, सभी केसेस में प्रूव हो जाता है कि एफ ऑफ एक्स वन अगर एफ ऑफ एक्स टू के इक्वल है और एक्स वन एक्स टू के इक्वल है, अगर f of x one f of x two के इक्वल है and x one x two के इक्वल है, तो हम कह सकते हैं सभी ऑल फोर केसेस में अगर ये चीज प्रूव हो जाती है, ये कंडीशन प्रूव हो जाती है, तो हम ये कहेंगे कि जो आपका गिवन फंक्शन है वो वन वन है। मेरी बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम केस लेते हैं जब x जो है हमारा वो greater than equal to zero है, जब x हमारा greater than equal to zero होगा तो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, अगर x greater than equal to zero है तो x greater than equal to zero होने का मतलब फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, x upon one plus x. Function की वैल्यू क्या होगी, x upon one plus x. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो कहना ही से that in case of x one हो जाएगा x one upon one plus x one, और इसी तरह से जो आपका एफ ऑफ एक्स टू है, f of x two, f of x two की वैल्यू क्या हो जाएगी, x two upon one plus x two, x two upon one plus x two, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है आपको, वन वन प्रूव करना है, तो वन वन चेक कैसे करोगे, let f of x one equal to f of x two, let f of x one equal to f of x two. ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, x one upon one plus x one equal to x two upon one plus x two. तो यही वैल्यू एफ ऑफ एक्स वन और एफ ऑफ एक्स टू की, ठीक है। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे, but we will have, we will do the cross multiplication. X one को हम इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो what we will have, we will have x one within bracket one plus x two, within bracket one plus x two. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। Then it will be equal to, it will be equal to, now we will multiply x2 with this value, we will multiply x2 with this value, but we will have x2 within bracket 1 plus x1, within bracket 1 plus x1. ये क्लियर हो गया। Now what we will have, देखो x1 को 1 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो what we will have, it will be x1 plus x1 into x2, x1 into x2 क्या हो जाएगा, x1 x2, x1 x2। ये क्लियर है, ठीक है। Equal to, equal to x2 into one क्या हो जाएगा आपका x2, plus x2 को x1 के साथ करोगे तो ये भी क्या हो जाएगा आपका x1 x2, x1 x2। यहां तक क्लियर है, ठीक है। Now after simplifying this, after simplifying this, what we will have, you can see that x1 x2 and x1 x2 will be cancelled out. So finally we will have x1 equal to x2. So can I say that it means that is f is 1 1, f is 1 1. Why? Because f of x1 is equal to f of x2, because we have supposed that f of x1 is equal to f of x2, and then it has been proved that x1 is equal to x2. So we can say that as per case 1, given function is f1. As per case 1, given function is f1. ये क्लियर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं केस 2 की। Now we will discuss case 2. Case 2. Case 2 में क्या होगा? X is less than 0. अब जब आप x less than 0 है तो फंक्शन की वैल्यू क्या है? When x is less than 0, the value of function is x upon 1 minus x. Value of function is x upon 1 minus x, right? The value of function is x upon 1 minus x. So can I say that now f of x1 x upon 1 minus x, तो x1 में क्या हो जाएगा? x1 upon 1 minus x1, and f of x2 will be equal to x2 upon 1 minus x2. Then let f of x1 equal to f of x2. F of x1 equal to f of x2. Now what we will have? x1 upon 1 minus x1. This is the value of f of x1, and value of x2 is x2 upon 1 minus x2. x2 upon 1 minus x2. Again, we will do the cross multiplication. First of all, x1 with 1 minus x2. What will, x1 with 1 minus x2 equal to x2 with 1 minus x1. x2 with 1 minus x1. Is it clear? ठीक है. Now what we will have, x1 into 1, that is x1, minus x1 into x2, that is x1 x2, equal to x2 into 1, that is x2, minus x two into x one that is x one x two, x one x two. ये क्लियर है? ठीक है। Now again you can see that same value with same sign, it will be cancelled out. So x1 is equal to x2, x1 is equal to x2. We can say that it implies f is 1 1. तो केस 2 में भी हमारा जो आपका फंक्शन है वो क्या आ रहा है आपका 1 1 आ रहा है। ये क्लियर है? ठीक है। Now we will discuss the case 3. Now we will discuss the case 3. अब केस 3 में क्या होगा? Case 3, case 3 when x1 is greater than equal to 0 and x2 is less than 0. एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। x1 को हमने पॉजिटिव ले लिया और x2 को हमने नेगेटिव ले लिया, ठीक है। अब पॉजिटिव होने का मतलब क्या है भाई? पॉजिटिव होने का मतलब है कि एफ एक्स आपका किसके इक्वल है? X upon one plus x के। और नेगेटिव होने का मतलब ये है कि एफ एक्स की वैल्यू क्या है? X upon one minus x. अब इसके अकॉर्डिंगली हम वैल्यू लिखते हैं। तो कहना ही से that f of x one, ये आपका केस है जब x जो है आपका जीरो है, जीरो, जीरो के इक्वल है, जीरो से बड़ा है, और ये आपका केस है जब x आपका जीरो से छोटा है, जब x आपका जीरो से छोटा है, ठीक है। तो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा? X one upon one plus x one, one plus x, and f of x two will be equal to, f of x two will be equal to x two upon one minus x two, one minus x two. ये क्लियर हो गया आपको, ठीक है। Then let, let f of x one equal to f of x two, equal to f of x two. तो एफ ऑफ एक्स वन की वैल्यू क्या है? X one upon one plus x one, और एफ ऑफ एक्स टू की वैल्यू क्या है? X two upon one minus x two, one minus x two. ये क्लियर है आपको, ठीक है। अब आप ये देखो कि जब आप एक्स वन को वन माइनस एक्स वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो what we will have, x one within bracket one minus x two equal to x two into within bracket one plus x, x two within bracket one plus x. ये क्लियर हो गया, ठीक है। Now what we will have, x1 into 1 that is x1 minus x1 को x2 के साथ करोगे ये हो जाएगा x1 x2 equal to में x2 into 1 क्या हो जाएगा x2 और प्लस हो जाएगा x1 x2। अब आप यहाँ देख सकते हो यहाँ x1 जो है आपका x2 के इक्वल नहीं आ रहा है। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो व्हाट वी विल हैव, देखो इसको यहाँ शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा x one minus x two, और इस वैल्यू को मैं यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ, ये हो जाएगा x one x two plus x one x two. तो finally we will have x one minus x two equal to twice of x one x two, ये इसके इक्वल हो जाएगा, right. X one minus x two आप कह रहे हो twice of x one x two. अब देखो क्या, अब इसको हम चेक करते हैं। देखो एक्स वन जो था आपका वो greater than equal to zero था और एक्स टू जो था आपका लेस देन जीरो था। से फॉर एग्जाम्पल एक्स वन अब जीरो से बड़ा है तो एक्स वन की वैल्यू मैं ले लेता हूँ फोर, एक्स टू जीरो से छोटा है तो इसकी वैल्यू मैं ले लेता हूँ माइनस टू, ठीक है। अब आप चेक करो आपकी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो x one minus x two, तो ये होना चाहिए फोर माइनस माइनस टू, तो फोर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आपकी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो तो आएगी सिक्स। राइट हैंड साइड में ट्वाइस ऑफ एक्स वन, तो एक्स वन की जगह क्या आ जाएगा फोर, एक्स टू की जगह क्या आ जाएगा माइनस टू, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। क्या सिक्स सिक्सटीन के माइनस सिक्सटीन के इक्वल होता है? नहीं होता है। क्लियर हो गया यहाँ तक कि ये चीज पॉसिबल नहीं है, it is not possible, it is not possible. Since x one is positive and x two is negative, x two is negative, तो इससे क्या हुआ भाई, इसका मतलब ये हुआ कि आप एक पॉजिटिव वैल्यू से नेगेटिव वैल्यू को माइनस कर रहे हो। बड़ी वैल्यू से बड़ी वैल्यू पॉजिटिव है, छोटी वैल्यू नेगेटिव है, ठीक है। तो कहना ही से दैट हमने आरे एग्जांपल में एक्स वन जो था उसको हमने क्या लिया था, फोर लिया था, क्या लिया था four. So x one minus x two greater than zero and twice of x one x two is less than zero. Twice of x one x two is less than zero. आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपकी पॉजिटिव वैल्यू आ रही है और ये आपकी क्या आ रही है, नेगेटिव वैल्यू आ रही है। ये आपकी पॉजिटिव वैल्यू आ रही है और ये आपकी क्या आ रही है, नेगेटिव वैल्यू आ रही है। आप चाहो तो स्टार्टिंग में इस चीज को मेंशन कर सकते हो कि यहाँ पर जो हम एक्स वन ले रहे हैं, यहाँ पर जो हम एक्स वन ले रहे हैं वो क्या ले रहे हैं, एक्स वन हम ले रहे हैं फोर से फोर और एक्स टू को हमने ले लिया माइनस टू, एक्स टू को क्या ले लिया माइनस टू, एक्स वन को हमने क्या ले लिया से फोर और एक्स टू क्या ले लिया माइनस टू। स्टार्टिंग में आप इस चीज को मेंशन कर सकते हो, ठीक है। अब आप ये देखो इसका मतलब क्या हुआ, दस in this case in this case condition of condition of one one is not satisfied, is not satisfied. That is here f of x1 is equal to f of x2, but x1 is not equal to x2. X1 is not equal to x2. Clear हो गया? Therefore मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था सभी केसेस में अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तभी वो वन वन होगा। Therefore given function, therefore given function is not one one, is not one one और इंजेक्टिव। कि जो आपका गिवन फंक्शन है वो वन वन नहीं है, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन में क्या चेक करना है, अब हमें क्वेश्चन में चेक करना है ऑन टू। वन वन आपने चेक कर लिया, भाई वन वन तो ये है नहीं। अब आपको क्या चेक करना है कि क्या ये फंक्शन ऑन टू है, क्या ये फंक्शन ऑन टू है। Now we will check the that whether the given function is onto और सर्जेक्टिव। तो देखो इसके लिए आ, इसको मैं एक एरो डायग्राम से समझते हैं। तो देखो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जो हमारा फर्स्ट सेट है फंक्शन का जो ए सेट है वो रियल नंबर है। रियल नंबर में आप ले लो वन टू थ्री फोर जितने भी नंबर आएँगे आपके, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा माइनस टू माइनस फोर, भी फ्रैक्शन वाले नंबर आ जाएँगे आपके, minus three by five, minus one by two, root वाले नंबर आ जाएँगे root five, root three, सौ, मतलब रियल नंबर में सब कुछ सारे आपके नंबर आ जाएंगे, ठीक है। जो आपका सेट बी है, जो आपका सेट बी है, सेट बी की क्या है, रेंज है। सेट बी में क्या है, सेट बी का मतलब हो गया एफ एक्स और एफ एक्स का मतलब हो गया वाई, जिसकी क्या कंडीशन है कि ये माइनस वन से तो बड़ा है और वन से क्या होगा छोटा। माइनस वन और वन के बीच में जितने भी रियल नंबर होंगे वो सब यहाँ आएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा माइनस वन और यहाँ पे लिखा वन। अब इसके बीच में जितने भी रियल नंबर होंगे like zero point nine, zero point eight, zero point two, minus zero point three, minus zero point four, सौ, इस तरह से जो भी नंबर होंगे, ठीक है। अब हमें चेक करना है कि क्या गिवन फंक्शन हमारा वन वन है, क्या हमारा गिवन फंक्शन वन वन है। तो वन वन चेक करने का क्राइटेरिया क्या होता था हमारा, फर्स्ट ऑफ ऑल देखो वन वन कब होगा, जब ये जितने भी एलिमेंट्स हैं सेट बी में, सेट बी में जितने भी एलिमेंट्स हमारे, जो मैंने रेड कलर से लिखा माइनस वन और वन के बीच में जितने भी एलिमेंट्स हैं, ये सभी एलिमेंट्स, ये सभी एलिमेंट्स सेट ए के किसी ना किसी एलिमेंट्स की क्या होंगे, इमेज होंगे। ये सभी एलिमेंट सेट ए के किसी ना किसी एलिमेंट की क्या होंगे, इमेज होंगे। समझ में आ गया, ठीक है। Means range is equal to codomain. अगर सभी एलिमेंट्स होंगे तो रेंज कोडोमेन के इक्वल होगा। अब क्या प्रोसीजर क्या होता है हमारा, Case 1, let first of all हम क्या लिखते हैं कि let f x equal to y, हम एफ एक्स को वाई के इक्वल लेते हैं और क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली एफ एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है, x upon one plus x. Question के अकॉर्डिंगली एफ एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है, x upon one plus x. ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। मीन्स यहाँ जो हम केस ले रहे हैं वो क्या ले रहे हैं, x is greater than equal to zero. Case 1, जब एक्स जो है जीरो है जीरो से बड़ा है। अब जब आपका, आपका एक्स जीरो है जीरो से बड़ा है तो फंक्शन की वैल्यू क्या है, x upon one plus x है, ठीक है। अब देखो एफ एक्स की वैल्यू वाई है, एफ एक्स की वैल्यू ये भी है, इसका मतलब जो वाई है आपका वो x upon one plus x के इक्वल है। ये बात समझ में आ रही है, एक्स जो है आपका one, uh, one upon one plus x के इक्वल है। अब हमें क्या करना होता है, अब आपको जो गिवन है वो y in terms of x है, हमें इसको लिखना है x in terms of y, हमें इसको बनाना है x in terms of y। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, y into one plus x equal to x हो जाएगा। ये क्लियर हो गया आपका। अब y को 1 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो y हो जाएगा और y into x क्या हो जाएगा आपका, xy हो जाएगा, इक्वल टू x हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो प्लस वाली टर्म है इसको राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दो तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, x minus x y. y equal to क्या हो जाएगा, x minus x y, y equal to x common आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका y वन माइनस वाई। ये क्लियर हो गया। तो can I say that, can I say that that x is equal to, x is equal to y upon 1 minus y। तो ये आपके पास x की वैल्यू आ केस 1 से, ये आपके पास वैल्यू आ गई केस 1 से। अब इसी तरह से अगर मैं केस 2 लेता हूँ, केस 2, तो केस 2 में भी क्या होगा, let f x equal to y. Case 2 का मतलब है x जब 0 से छोटा है, x जब आपका 0 से छोटा है, तो जब x 0 से छोटा है तो एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, जहाँ आपको ये x दिखाई दे रहा है इसकी जगह माइनस एक्स आ जाएगा, 1 माइनस एक्स, 1 माइनस एक्स, ठीक है। अब देखो तो can I say that y equal to, can I say that y is equal to, it implies y is equal to x upon 1 minus x, it implies y is equal to x upon 1 minus x. Cross multiply कर दो, जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो what we will have, y into 1 minus x equal to x हो जाए। ये क्लियर है, ठीक है। Then we will have y minus x y equal to x हो जाएगा, ठीक है। अब इस माइनस एक्स वाई को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दो तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, x प्लस एक्स। तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, x कॉमन ले लोगे तो 1 प्लस वाई हो जाएगा। From case two, from case 2 what we will have that x is equal to y upon one, 1 plus y, x is equal to y upon 1 plus y। यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है, ठीक है।
अब आप देखो, अब अगर आप इसकी एरो डायग्राम जो मैंने अभी आपको ये सेट बना के दिखाया है, आप ये देखो कि भाई यहाँ तो कोई ऐसा नंबर है ही नहीं जो ना हो। अब मैं यहाँ से कोई भी वैल्यू y की पुट करूँगा, अब मैं यहाँ से y की कोई भी वैल्यू पुट करूँगा, वो वैल्यू x के किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज तो होगी। भाई सेट ए क्या है आपका x और ये आपका है y। अब y की मैं कोई भी वैल्यू पुट करूँगा, y की मैं जैसे कि फॉर एग्जांपल माइनस और वन के बीच में आता है जीरो, माइनस और वन के वन के बीच में क्या आता है, जीरो आता है। मैं y की जगह जीरो पुट कर रहा हूँ, x equal to क्या आ जाएगा, जीरो अपॉन ये हो जाएगा वन, that is zero. अब क्या x में जीरो नहीं होगा, x में जीरो होगा, यानी कि जब y की वैल्यू क्या है जीरो, जब y की वैल्यू जीरो है तो x की वैल्यू भी जीरो है, यानी कि माइनस वन और वन के बीच में, माइनस वन और वन के बीच में जो जीरो होगा, माइनस वन और वन के बीच में जीरो होगा, वो यहाँ पर जो जीरो होगा वो उसकी इमेज होगा, यानी कि ये वाला जो जीरो है वही जीरो की इमेज होगा। तो कहने का मतलब ये है कि मैं यहाँ से किसी भी एलिमेंट की वैल्यू पुट करूँगा y की, वो x के किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज होगा, because यहाँ तो हर नंबर है, सेट ए में कंप्लीट रियल नंबर है, पॉजिटिव नेगेटिव स्क्वायर रूट, तो सारे नंबर होंगे। तो इसका मतलब ये है कि y set का हर एलिमेंट जो होगा वो x set के हर एलिमेंट की क्या होगा, y set का, सॉरी y set का हर एलिमेंट जो होगा x set के किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज होगा ही होगा, यानी कि y set का कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं होगा जो किसी x set के एलिमेंट की इमेज ना हो। यानी कि y, इसका मतलब ये हुआ कि हम ये कह रहे हैं कि जो रेंज है आपका वो कोडोमेन के इक्वल है। ये बात समझ में आ रही है? ठीक है, मैं फिर से आपको एरो डायग्राम से ये चीज समझा देता हूँ। What, what I am saying, मैं आपको ये कह रहा हूँ, ये जितने भी माइनस वन और वन के बीच में जो भी आपके इनफाइनाइट रियल नंबर होंगे, ये सारे एलिमेंट यहाँ से किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज होंगे। कोई भी ऐसा नंबर नहीं होगा जो इमेज ना हो माइनस वन और वन के बीच में, यानी कि जो आपका रेंज है वो कोडोमेन के इक्वल आ रहा है। और अगर ऐसा केस है तो ये सर्जेक्टिव है, ये ऑन टू है। पर अब आप इसको लिखोगे कैसे, here y belongs to x belongs to real number such that x is greater than minus 1 less than 1, that is, that is value of y is from, value of y is between, is between minus 1 and 1, minus 1 and 1, that is y is greater than minus 1 and 1. ये क्लियर है आपको? ठीक है। सो X is defined for all values of for all values of y and x belongs to the real number, x belongs to the real number, therefore f is onto. कि ये जो आपका गिवन फंक्शन है ये आपका ऑन टू है। Hence, hence f is, hence f is 1 1 and onto. कि f जो है आपका वो 1 1 है, f जो है आपका वो क्या है 1 1 है एंड ऑन टू है। क्लियर हो गया यहाँ तक? ठीक है। अब आप ये कहोगे सर आपने तो अभी कहा था कि x जो फंक्शन है हमारा 1 1 नहीं है, फंक्शन आपका जो 1 1 नहीं है वो इस केस के लिए नहीं है, फंक्शन जो आपका 1 1 नहीं है वो इस केस के लिए नहीं है। इस केस के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो वो 1 1 नहीं है। देखो क्वेश्चन में आपको कहा गया है आइडली तो अगर आ, अगर आपको इसको चेक करना होता तो मैं यही कहता आपको कि भैया ये 1 1 नहीं है, लेकिन आपको क्वेश्चन में कहा गया है शो, ये आपको शो करना है, शो करना है तो आप इसको अब आप इस चीज को किस तरह से मेंशन करोगे? शो करने का मतलब आपको दिखाना है कि वो 1 1 है, तो आप इसमें कैसे लिखोगे? देखो तो आपका जो ये वाला जो पार्ट आपने लिखा है कि given function is not 1 1, आपको ये नहीं लिखना है, because question में आपको कहा जा रहा है कि शो करो कि ये 1 1 है। अब दो केसेस में तो ये 1 1 था, एक केसेस में ये 1 1 नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो यहाँ आपने ये हमने क्या किया था कि एक केस हमने ये लिया था कि x1 की जो वैल्यू है, x1 की जो वैल्यू है वो हमने कहा कि 0 है 0 से बड़ी है और let x1 is equal to 4 और x2 की जो वैल्यू है वो 0 से छोटी है, तो x2 क्या हो गया आपका माइनस टू। अब आप इसी चीज को कैसे लिखोगे? दस वन वन कैसे लिखना है आपको, दस the case of x one, thus the case of x one positive, यानी कि वो केस जिसमें एक्स वन क्या है, thus the case of x one positive and x two negative. भैया एक्स वन अगर पॉजिटिव है और एक्स टू नेगेटिव है, इस केस को हमें क्या करना है, हमें रूल्ड आउट करना है, can be ruled out. Check करने के लिए कहा जाता तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हम कहते हैं 1 1 नहीं है, लेकिन आपको कहा जा रहा है शो करना है, शो करने के लिए कहा जा रहा है तो हम ये कहेंगे कि भैया ये पॉजिटिव है, because यहाँ पर अगर आप ध्यान दो क्वेश्चन में कहा गया शो that, show का मतलब फिर आपको वो चीज दिखानी ही दिखानी होती है, तो हमें इस केस को रूल्ड आउट करना होगा।
तो कौन सी वैल्यूज लेनी है हमें इस केस को अगर आप रूल्ड आउट कर देते हो तो फिर आपके पास जो केस आता है वो क्या आता है कि x1 और x2 दोनों ही पॉजिटिव है और x1 और x2 दोनों ही नेगेटिव है, और इस that case आप कहोगे वन वन है। तो ऐसे शो करोगे कि इस वाले केस को फिर आपको क्या करना होगा, इसको आपको हटाना पड़ेगा, आपको दो ही केस लेने पड़ेंगे। जब आप दो केस रख के चलोगे तब आप शो कर सकते हो कि ये आपका वन वन है। समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है। अगर चेक करने के लिए कहा जाता है, चेक करने का मतलब होता है सभी केसेस में, फिर तो ये आपका वन वन नहीं होता, लेकिन आपको कहा गया शो करना है। आपको क्वेश्चन में क्या कहा गया, शो करना है। तो जब आप वन वन शो करोगे तो इसमें फर्स्ट केस में आपका वन वन शो हो जाएगा, जब x1 और x2 क्या है आपके दोनों ही ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है। केस टू में भी शो हो जाएगा जब x1 और x2 क्या है, लेस देन जीरो है। लेकिन जैसे आपने कहा कि x1 greater than equal to zero है और x2 जो है लेस देन जीरो है, इस केस में वो वन वन नहीं आया। अब आपको शो करना है। तो हमने कहा कि भैया ये वन वन है, लेकिन क्या हो, कब होगा, जब ये वाला केस हमें हटाना होगा। अगर हम इस केस को हटा देते हैं तब आप कह सकते हो वन वन है। तो हमने कहा कि भैया इसको रूल्ड आउट कर देते हैं, अब हम कह सकते हैं कि वन वन है। और ऑन टू तो डायरेक्टली हमने प्रूव कर ही दिया है कि जो हमारा रेंज है वो कोडोमेन के इक्वल आ रहा है। ऑन टू के केस में क्या है, हमारा जो रेंज है हमारा वो कोडोमेन के इक्वल आ रहा है। That is why we are saying that this is onto. जो आपने कहा कि ये ऑन टू है, ऑन टू कहने का मतलब क्या है, ऑन टू इसलिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो हमारा रेंज है वो कोडोमेन के क्या आ रहा है, इक्वल आ रहा है। ये बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो let's move to the next question. Next question is question number two. जो आपका क्वेश्चन नंबर टू है वो ओल्ड एडिशन में क्वेश्चन नंबर फाइव है। न्यू एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन नंबर टू है, ओल्ड एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन क्या है, शो that the function, इसकी जो मैपिंग है वो एक real number to real number है, given by f x is equal to x cube is injective. ये मैंने आपको पहले एग्जांपल में भी बताया है। इसमें बस एक चीज का ध्यान रखना, एक्स की पावर थ्री है। जब एक्स की पावर थ्री होता है, देखो मैंने आपको कहा था अगर हम ये कहते हैं कि x one square equal to x two square, तो एक्स वन की वैल्यू जो होती है फिर वो प्लस माइनस एक्स टू हो जाती है। लेकिन अगर यही पावर आपकी ऑड हो जाए, लाइक आप ये कहते हो कि x one cube equal to x two cube, in that case आपका जो एक्स वन है वो एक्स टू के इक्वल होगा, और जिससे ये प्रूफ हो जाएगा कि ये आपका इंजेक्टिव है। What I am saying that, देखो first of all given function क्या है आपका, here f x is equal to x cube, here f x is equal to x cube, right. Let f of x one is equal to f of x two, तो इसका मतलब क्या, x one raise to power three equal to x two raise to power three. Point is कि यहाँ पर जो आपकी पावर है दोनों साइड वो ऑड है, तो ऑड वाले केस में आप कह सकते हो कि directly x one equal to x two.
Therefore it is one one, therefore it is one one. One one का मतलब क्या है आपका, ये इंजेक्टिव है। क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। Let's move to the next question. Next question is question number 3। जो क्वेश्चन नंबर 3 है वो आपका ओल्ड एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन नंबर 8 है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 है। क्वेश्चन क्या है आपका, given a non empty set X, आपको एक नॉन एम्प्टी सेट गिवन है एक्स, कंसीडर पी एक्स। अब पी एक्स क्या है, set of all subset of X. अब इसका मतलब क्या, पहले इतना समझो आप। देखो आपके पास एक सेट एक्स है, let us say that set X एक नॉन एम्प्टी सेट है, इसमें एलिमेंट वन कॉमा टू मान लेते हैं ये आपका सेट एक्स है, ठीक है। तो पी एक्स क्या है, P X is a set of all subset of X. जो भी इस सेट के सबसेट होंगे जितने भी, उन सबका जो सेट होगा वो पी एक्स है। अब वन कॉमा टू के सबसेट क्या होंगे, फाइव, वन, टू और one comma two, one comma two. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो जो पी एक्स है, पी एक्स जो है आपका वो सेट एक्स के जो जितने भी सबसेट होंगे वो आपका पी एक्स है। तो P X is a set of, P X is a set of all subset of X. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब आगे क्या कहा जा रहा है, define the relation R in P X as follows. अब यहाँ पे रिलेशन क्या बन रहा है, पी एक्स में एक सेट का दूसरे सेट से, यानी कि एक एलिमेंट का दूसरे एलिमेंट से क्या रिलेशन है, कब बनेगा रिलेशन, अगर वो एलिमेंट दूसरे एलिमेंट का क्या होगा, सबसेट होगा। जैसे कि मान लो ये ए है और ये बी है, अब ए क्या बी से रिलेटेड है, according as per this definition yes A is related to B. Why? Because यहाँ पर जो 1 है वो इसका सबसेट है। अगर ये सेट इसका सबसेट है, यानी कि ये it is contain in this set, you can see that 1 is contain in 1 2, तो मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पर ए और बी के बीच में एक रिलेशन बनेगा। तो रिलेशन कब बनेगा, ए और बी के बीच में रिलेशन कब बनेगा, जब ए जो है आपका वो सबसेट होगा बी का। फिर आपको कहा जा रहा है कि ये जिस रिलेशन की यहाँ पर बात हो रही है, क्या वो रिलेशन है कि इक्विवेलेंस रिलेशन है। इक्विवेलेंस के लिए हमें चेक करना होगा क्या वो रिफ्लेक्सिव है, यानी कि एक एलिमेंट क्या अपनी खुद की इमेज है। फिर हमें चेक करना होगा सिमेट्रिक, अगर ए बी बिलोंग कर रहा है तो बी ए भी बिलोंग करना चाहिए। और ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव के केस में क्या होगा, अगर ए बी बिलोंग कर रहा है और बी सी बिलोंग कर रहा है तो ए सी भी क्या उस रिलेशन को बिलोंग कर रहा है, ये हमें चेक करना है, तब वो इक्विवेलेंस होगा। जस्टिफाई योर आंसर, ठीक है। तो first of all what has been given here, a set X which is equal to non empty set, which is equal to non empty set. Then Px, what is Px? Set of Px एक सेट है, set of all subsets, set of all subsets of X, set of all subset of X, right. यहाँ पर जो रिलेशन है, यहाँ पर जो रिलेशन है वो किसका है? Px का जो रिलेशन है यहाँ पर Px के साथ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर Px का जो रिलेशन है वो Px के साथ ही है, ठीक है। अब रिलेशन क्या बन रहा है? Relation is between A and B such that A is the subset of B for all A belongs to Px and B belongs to Px. यही कहा जा रहा है आपको कि भैया A का रिलेशन किसके साथ है? A is related to B, A is related to B. क्या रिलेशन है कि अगर A जो है वो B का सबसेट होगा तो अब A जो है वो भी किसको बिलोंग कर रहा है? Px को, और B जो एलिमेंट है वो भी किसको बिलोंग कर रहा है? Px। ये बात क्लियर है। अब हमें चेक करना है कि ये आपका इक्विवेलेंस है कि नहीं है। अब इक्विवेलेंस चेक करने के लिए सबसे पहले हमें क्या चेक करना होता है? रिफ्लेक्सिव। सबसे पहले आपको क्या चेक करना है? रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव के केस में हम क्या लिखेंगे? For all, for all A belongs to P X, A A belongs to R, A A belongs to R. अब आप यहाँ देखो भाई, हर एलिमेंट अपनी इमेज तो होगा ही। फाइव फाइव का सबसेट होगा, वन वन का सबसेट होगा, टू टू का सबसेट होगा और वन टू वन टू का सबसेट होगा। कोई भी जो सेट होता है वो अपना सबसेट तो होता ही है। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। तो कहना है say that since, since every set, since every set is a, since every set is a subset of itself, since every set is a subset of itself, so A is the subset of A, therefore A comma A belongs to the relation, therefore R is reflexive, R is reflexive. अब ये रिफ्लेक्सिव तो है, ये रिफ्लेक्सिव है, ठीक है। अब हम चेक करते हैं क्या ये सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक, सिमेट्री के लिए क्या होगा? If A B if A B belongs to R then B A belongs to R, यही कंडीशन होती है। अब देखो क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, एज पर क्वेश्चन अगर मैं ये कहता हूँ A B belongs to R, A B belongs to R, तो इसका मतलब आप ये कह रहे हो कि जो ए है वो बी का सबसेट है, जो ए है वो बी का सबसेट है। अब एक एग्जांपल से समझते हैं इस चीज को। जैसे कि मैंने कहा कि जो ए है, लेट ए बी वन और बी बी वन कॉमा टू। अब can I say that A is the subset of B? तो ए बी जो है वो तो रिलेटेड है, वो तो रिलेटेड है। अब इसको अपोजिट करो, क्या बी सबसेट होगा ए क्या? बी आपका क्या है वन कॉमा टू, ए आपका क्या है वन, क्या वन टू जो है वो, वो इसका सबसेट होगा? वो नहीं होगा। इसका मतलब ए बी तो बिलोंग कर रहा है लेकिन बी ए बिलोंग नहीं करेगा। ये बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, तो हम कैसे लिखेंगे, बट बी ए, या फिर आप इसको ऐसे भी कह सकते हो, but B is the subset of A, B is not the subset of A, B जो है वो ए का सबसेट नहीं है। So B A is not related, B A not belongs to R, therefore R is not symmetric, R is not symmetric, symmetric तो ये नहीं है। अब हम बात करते हैं ट्रांजिटिव। अब हम बात करते हैं क्या ये ट्रांजिटिव है, क्या ये ट्रांजिटिव है। देखो if A B belongs to R, right, and B C belongs to R, तो ट्रांजिटिव के लिए क्या होता है, जो then जो ए सी है वो भी बिलोंग करना चाहिए, ये आपका कंडीशन होता है। ठीक है, अब इस चीज को एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि देखो, let set A B, let A B five, let A B five और बी हो गया हमारा वन, बी हो गया हमारा वन, बी हो गया हमारा set one, and let set C be one comma two, one comma two. अब आप यहाँ कह सकते हो कि ए जो है वो बी का सबसेट है, because five तो हर सेट का सबसेट होता है। अब आप ये भी कह सकते हो कि जो बी है वो सी का सबसेट है, because one जो है आपका वो इसका सबसेट है, सेट वन। ठीक है, तो ये जो है वो इसमें कंटेन कर रहा है, तो बी का सबसेट ऑफ ए, और फाइव जो होगा वो तो हर सेट का सबसेट होता है, तो ए जो है आपका वो सी का भी सबसेट होता है। यू कैन सी दैट ये ट्रांजिटिव है, यू कैन सी दैट ये ट्रांजिटिव है। अब इसको एग्जांपल से भी शो कर सकते हो, अदरवाइज कैसे लिखोगे, since AB belongs to R and BC belongs to R. A is the subset of B and B is the subset of C. Then A is the subset of C, which implies AC belongs to R, which implies AC belongs to R. Therefore, R is transitive. Therefore, R is transitive, right? We can say that here R is reflexive and transitive, but not symmetric, but not symmetric, but not symmetric. So we can say that hence, hence R is not an equivalence relation. Hence R is not an equivalence relation. Is it clear? ठीक है. So guys, this is for today's class. I hope you like this class, and if you like this class, then do like, share and subscribe my channel, and don't forget to press the bell icon button so that you get the regular notification of my classes. Thanks and have a great day.